उत्पत्ती अध्याइच्छी फिर जब मनुष्य भूमी के उपर बहूत बढ़ने लगे और उनके बेटिया उत्पन्न हुए तब परमिश्र के पुत्रों ने मनुष्य की पुत्रियों को देखा कि वे सुन्दर है तो उन्होंने जिसको चहा उनसे ब्याह कर लिया और यहुआ ने कहा मेरा आत्मा मनुष्य से सदा विवाद करता न रहेगा क्योंकि मनुष्य भी शरीर ही है उसकी आयू 120 वर्ष की होगी उन दिनों में पुत्वी पर दानव रहते थे और इसके पश्चात जब परमिश्र के पुत्र मनुष्य की पुत्रियों के पास गए तब उनके द्वारा जो संतान उत्पन्न हुए वे पुत्र शूर्विर होते थे जिनकी किर्ती प्राचिन काल से प्रचली थे और यहवा ने देखा कि मनुष्यों की बुराए पुत्वी पर बढ़ गई है और उनके मन के विचार में जो कुछ उत्पन्न होता है सो निरंतर बुरा ही होता है और यहवा पुत्वी पर मनुष्यों को बनाने से पच्टाया और वह मन में अतिक खेदित हुआ तब यहवा ने सोचा कि मैं मनुष्यों को जिसकी मैंने सुरुष्टी की है पुत्वी के उपर से मिटा दूँगा क्या मनुष्यों क्या पश्यों क्या रिंगने वाले जन्तु क्या आकाश के पक्षी सब को मिटा दूँगा क्योंकि मैं उनके बनाने से पच्टाता हूं परंतु यहोवा की अनुगरह की दुष्टी नुह पर बनी रही नुह की वंशावली यह है नुह धर्मी पुरुष और अपने समय के लुगों में खारा था और नुह परमेशरी के साथ साथ चलता रहा और नुह से शेम और हाम और एपेत नाम तीन पुत्र उत्पन्न हुए उस समय पुरुष्वी परमेशरी की दुष्टी में बिगड गई थी और उपद्रव से भर गई थी और परमिश्वर ने पृत्वी पर दुष्टी की, तो क्या देखा कि वह बिगडी हुई है, क्योंकि सब प्राणियों ने पृत्वी पर अपनी अपनी चाल चलन बीगाड ली थी, तब परमिश्वर ने नुह से कहा, सब प्राणियों के अंतकरने का प्रश्ण मेरे सामने आ क्योंकि उनके कारण पृत्वी उपद्रों से भर गई है, इसलिए मैं उनको पृत्वी समेत नाश कर डालूँगा, इसलिए तु गोपेर वुक्ष की लकडी का एक जहाज बना ले, उसमें कोट्रिया बनाना, और भीतर बहार उस पर राल लगाना, और इस धंग से उसको बना जहाज के लंबाई तीन सो हाथ, चवड़ाई पचास हाथ, और उचाई तीस हाथ की हो, जहाज में एक खिड़की बनाना, और इसके एक हाथ उपर से उसकी चप बनाना, और जहाज की एक अलंग से एक द्वार बनाना, और जहाज में पहला दूसरा तीसरा खंड़ बनाना, और सुन मैं आप पृत्वी पर जल प्रलाइका के सब प्राणियों को जिन में जीवन की आत्मा है आकाश के नीचे से नाश करने पर हूँ और सब जो पृत्वी पर है मर जाएंगे परंतु तेरे संग मैं वाचा बानता हूँ इसलिए तू अपने पुत्रों, स्त्री और पहो समेथ जहाज में प्रवेश करना और सब जीवित प्राणियों में से तू एक-एक जाती के दो-दो अर्थात एक नर और एक मादा जहाज में ले जाकर अपने साथ जीवित रखना से दो-दो तेरे पास आएंगे कि तू उनको जीवित रखे और भाति-भाति का भुज्य पदार्थ जो खाये जाता है उनको तू लेकर अपने पास इकटा कर रखना सो तेरे और उनके भोजन के लिए होगा परमिश्वर की इस आग्या के अनुसार नुह ने किया